ओल्लेज वेलकम साथियो डिजिटल क्लास हमेश आपके साथ विद्वानो अपनी रेफ्रिजरेशन एंड एर कंडिशनिंग की स्रीज चल रही है जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आग इस वीडियों पढ़ने वाले सारे नोट्स आपको पीडिया फॉर्मेट म के लिए कर सकते हैं हाँ तो मेरे जिम्मेदार देश के जिम्मेदार नागरे को सुरुआत करते हैं लिक्विड वैपर रिजनरेटिव हीट एक्चेंजर यहाँ पर साथियों हम सिस्टम से हीट लेंगे सिस्टम को हीट देने वाले हैं तो किस परकार से क्या चैंज देखने पर रहता था, लेखिन अब इसमेंसे इन आइनों को हम साथ होँएख heat exchanger में से गुजारते हैं, इस line को इस्में प्रकार से, फिर इसके बाद इस line को इस प्रकार से, तो heat exchanger के साथ अफना नया circle बन जाता है साथ यो जिसमें evaporator line जा रही है साथ तो heat exchanger में उसके बाद जा रिए compressor में compressor से साथ यो condenser condenser से फिर heat exchanger जाते हुए साथ यो expansion valve उसके बाद फिर evaporator में इस परकार से ये cycle complete हो रहा है जैसे हम जानते हैं साथ यो compressor और ये expansion valve है इससे नीचे low pressure होता है साथ यो temperature भी लो होता है उसको बर high temperature high pressure होता है तो अब यहाँ पर जो ये line आर ये condenser से इसका temperature high होगा साथ यो और जो वापर जारे एव operator से इसका temperature low होगा तो high temperature इसके लिए heat देगा और ये low temperature इसको cool करेगा तो अब यदि इस process को आप TAS temperature entropy diagram में सो करना चाहें तो किस प्रकार सो कर सकते हैं साथ यो जैसा कि ये अपनी saturated liquid line होती है critical point होता है उसके बाद saturated vapor line होती है ये कहा जाए ये doom होता है जो बार बार इस्तेमाल करते रहते हैं इसका इस्तेमाल आपने बहुत बार किया होगा और करते रहेंगे simple अपना vibration compression cycle इस प्रकार से complete हो जाया करता था साथ यो इस प्रकार से cycle complete हो जाता था लेकिन हमने देखिए साथियो यदि super heating हो तो point one से one dash हो जाता है और sub cooling हो three से three dash हो जाता है पिछली वीडियो में हम detail में जान चुके हैं किस प्रकार से super heating होती है किस प्रकार से यहाँ पर sub cooling होती है और उसको किस प्रकार से टीएस डाइग्राम में so किया जाता है यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखिए तो भी आप यहाँ से continue कर सकते हैं अब यहाँ पर साथियो super heat हो जा रहा है compressor में already साथियो heat exchanger से heat इसे मिल रही है तो यह one dash बन जाता है साथियो one से क्योंकि इसका heat exchanger ने temperature increase कर दिया है अब इसको compressor और increase कर देगा temperature और pressure इसका तो इस परकार से two process perform होता है उसके बाद साथियो constant pressure पर यह process perform होता है और इसको sub cool कर दिया जाता है तो three से three dash process प्राफ्ट होता है उसके बाद यदि normal होता है तो यहाँ पर आपको point मिलता four dash लेकिन अब इस परकार three dash से four यह point मिलता है आपको four इस परकार इससे फिर वापिस जाए साथियो continue तो यह cycle complete होता है इस परकार से अपना process perform होता रहता है अब इस परकार से diagram show करने से आपको क्या क्या समझ मारा साथियों क्या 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 आप देख सकते हैं यहाँ पर work input है साथियों उसमें increment देखने को मिलता है क्योंकि साथियों यह diverging line होती है यह line होगी इसके बाद यहाँ होगी line बढ़ती जाएंगी तो जो process है work input को show करता है यहाँ पर आप देख सकते हैं work input में increment हुआ है उसके बाद हम देखते हैं साथियों यह line होती है representation effect के लिए जहाँ पर heat absorb की जाती है इसकी length बढ़ा दी जाए तो आप कह सकते हैं यहाँ पर representation effect में भी increment हुआ है इस increment को आप चाहें तो P और S diagram पर देख सकते हैं साथियों किस यहाँ से continue करते हैं साथियों जो heat आ रही है यहाँ पर condenser से इधर आ रही है साथियों इसमें इधर देगा अब यह heat absorb कर लेगा तो इससे हम कह सकते हैं साथियों जितनी heat represent के दौरा यहाँ से ली जा रही है इव operator से compressor की तरफ इतनी यहाँ पर reject की जा रही है तो यहाँ पर heat gain by represent coming from evaporator is equal to heat lost by represent coming from condenser evaporator की तरफ से साथ हो heat जो represent आ रहा है वो heat gain करेगा और जो किसके एककोल होगा heat lost by represent इसके दौरा represent के दौरा heat lost की जाएगी कौन से बाले दौरा coming from condenser condenser की तरफ से जो आ रहा है क्योंकि वो गरम है वो heat lost करेगा तो इस परकार से दोन heat बरावर होगी अब इस परकार आप लिख सकते हैं साथियो enthalpy में change बरावर होगा तो यहाँ पर enthalpy और pressure diagram आप देख सकते हैं pressure और यह enthalpy axis है specific enthalpy अब यहाँ पर normal process किस परकार होता था साथियो अपना 1 उसके बाद 2, 3, 4 इस परकार cycle complete हो जाता था लेकिन यहाँ पर super heating हो रही है साथियो तो 1 से 1 dash हो गया है और cooling हो रही है 3 से 3 dash हो गया है तो इस परकार अपना अब new circle किस परकार से complete हो रहा है यहाँ पर आप देखेंगे 1 dash से 2, 3 dash, 4 और 1 dash इस परकार से new cycle complete हो रहा है तो आप कह सकते हैं साथियो heat lost हो रही है यहाँ पर heat gain की जारी यह दोनों बराबर होंगी यह दोनों इक्कल होंगे तो इनको enthalpy format में आप लिख सकते हैं h3 minus h3 dash और इसी परकार आप लिख सकते हैं h1 dash minus h1 यह change देखने को आ रहा है इसे आप इस परकार से mathematical format में लिख सकते हैं h3 minus h3 dash is equal to h1 dash minus h1 अब हम जानते हैं साथियो enthalpy है specific enthalpy उसको किस परकार लिख सकते हैं c delta लिखते हैं साथियो तो c ले लिया specific heat है और delta को temperature difference लिख दिया है तो temperature 3 के लिए t3 minus t3 dash इस परकार से temperature आ गया है इनके लिए यह specific heat है साथियो साथियो जो liquid अपना represent है उसके लिए यहाँ पर जो represent बैपर बन जाता है उसके लिए यह दोनों अलग-अलग होती हैं जरूर नहीं है साथ यह हो यह सैम हो इस enthalpy format के लिए हम लिख सकते हैं cp v into t1 dash minus t1 इन temperature difference को आप इस परकार देख सकते हैं 3 dash 3 और 1 1 dash इस परकार से temperature difference देखने को मिलता है साथियो यह degree of super heat degree of super cool कहलाएंगे आगे जाकर देख रहे हैं साथियो यहाँ आप देख सकते हैं इसको t3 minus t3 dash को degree of sub cool और इसको t1 dash minus t1 को degree of super heat के नाम से जाना जाता है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं c क्या है specific heat of liquid represent और यह क्या है साथियो cpv specific heat of vapor represent अब इस परकार detail study करने के बाद आप कह सकते हैं liquid vapor regenerative heat exchanger में आपको work input और refrigeration effect भी दोनुद इंक्रिमेंट देखने को मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह होता साथियो और इसके बाद यह line है थोड़ी इस परकार तिर्ची है तो इस line से बढ effect में भी ब्रद्धी देखने को मिलती है लेकिन coefficient of performance सेम रहता है साथियो working cost भी इसकी सेम रहती है यह degree of subcool degree of super heat है साथियो जरूर नहीं है सेम हो degree of subcool need not to be same as degree of super heat यहाँ पर pressure में कोई change नहीं आ रहा है volumetric की PCNC आप देखना चाहें तो साथियो pressure change नहीं हो रहा तो volumetric की PCNC भी सेम रहेगी तो इस परकार से हमने जाना साथियो detail में sub cooling और super heating करने से क्या effect देखने को मिलते हैं बैपर compression cycle में इसके बाद साथियो use of less chamber देख लिया था पिछली वीडियो में इसको cover कर लिया गया था क्योंकि यह बहुत बड़ा topic नहीं था वीडियो sort करने के लिए इसको यही पर छोड़ दिया गया था कुछ extra add करना चाहते हैं यह आप लिख सकते हैं साथियो पिछली वीडियो देखते रहें कुछ extra point आप add कर सकते हैं concept आपके के लिए रहेंगे तो कुछ भी पूशा जाय करने के लिए चैनल को support करने के लिए आपका दिल की गहराईयों से बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं next वीडियो में जहिन बंदे मातरम